तो आज इस वीडियो में मैं पढ़ाने वाला हूं आप सभी लोगों को क्लास 10th biology के important questions, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न। और मैं आपको एक एक चैप्टर के नहीं पढ़ाऊंगा कि एक चैप्टर पढ़ाऊं, दो पढ़ाऊं, ये पढ़ाऊं, पूरी बुक किसका, पूरी कंप्लीट बुक के क्वेश्चंस मैं बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय प्रश्न आपके क्लास 10th में पूछे जाते हैं। आपको एक काम की बात बता दूं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, यदि आप क्लास 10th में हैं और अभी तक क्लास 10th biology के फुल चैप्टर वीडियो नहीं देखे हैं ना, तो कहाँ सो रहे हो? खत्म हो गई है biology पूरी, जा करके देखो, एक एक वीडियो को देखो, ठीक है। प्लेलिस्ट चेक करो, प्लेलिस्ट चैनल पर जाओ, अभी जाओ, अभी जाओ, वीडियो चलने दो, नीचे चलता रहेगा, प्लेलिस्ट जाओ चेक करो। क्लास 12th biology के important questions नहीं देखे हैं तो भाई फिर बहुत गलती कर दिए हो। और सबसे जरूरी वीडियो मैं आपको बताना चाहता हूं, सबसे जरूरी, जिसको देखना 100% तय है, जिस क्वेश्चन में मैं एमसीक्यू भी कराया है ना, अति लघु भी कराया, लघु भी कराया और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी मैं कराया हूं, वो वीडियो आप लोगों को देखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। यानी कि पूरी किताब के, किसके, पूरी किताब के महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैंने कराए, तो आप सभी लोग वो वीडियो को देख लेना। वीडियो के लास्ट में आई बटन पर लिंक मिलेगा वो, वो वीडियो का, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं class 10th complete biology important question by bioaman. अगर आप मेरे वीडियोस यूट्यूब पर सर्च करेंगे ना, कोई भी, जैसे आप जैव प्रक्रम से पाचन तंत्र पढ़ना चाहते हैं तो आप सर्च करना पाचन तंत्र बाय bioaman. उत्सर्जन तंत्र पढ़ना चाहते हैं, उत्सर्जन तंत्र बाय bioaman. हृदय पढ़ना चाहते हैं, हार्ट, हार्ट का फंक्शन कैसे होता है, तो हार्ट बाय bioaman. अब भैया जो भी आपको पढ़ना है याद रखना, अपने दिमाग में इस चीज को बैठा लो, जो भी आपको पढ़ना है biology में आप सीधे यूट्यूब पर जाइए, सर्च करिए और लास्ट में बाई bioaman लिख दीजिए, मेरा वीडियो आपको मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ, देखते हैं। और याद रखना यहां पर मैं सिर्फ अति लघु ही नहीं कराऊंगा, यहां पर आपके एमसीक्यू भी होते चलेंगे। क्या चीज? एमसीक्यू, बहुविकल्पी क्वेश्चंस भी आपके होते चलेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है हमारे पास कि बताइए पादपों में जल और खनिज का स्थानांतरण करने वाले ऊतक हैं। क्या है कि पादपों में जल और खनिजों का, जल और खनिजों का, जल और खनिज का स्थानांतरण करने वाले ऊतक, जल और खनिज का स्थानांतरण करने वाले ऊतक। देखो पादप में दो ऊतक पाए जाते हैं, याद रखने वाली जो बात है, है ना। पहला होता है जाइलम, जाइलम, और दूसरा होता है फ्लोएम। सुनो इधर ध्यान से सुनना, इधर उधर अगर दिमाग गया ना तो याद रखना तुमको बहुत पीटेंगे, इधर ही से कैमरा में घुस के मारेंगे तुमको, ठीक है। देखो जा से होता है जाइलम, जा से होता है जल, तो याद रखना जो जाइलम ऊतक होता है वो क्या करता है, वो जल का परिवहन करता है, ठीक है। अगर जाइलम जल का परिवहन कर रहा है तो जाहिर सी बात है फ्लोएम ऊतक भोजन का, खाद्य पदार्थ का परिवहन करेगा। करेगा कि नहीं? बता बता भैया, करेगा कि नहीं? जल्दी बताओ, करेगा कि नहीं? करेगा ना। बस देखो ये हो गया जाइलम और फ्लोएम। एक चीज और, जाइलम में जो गति होती है वो एक दिशी होती है। जाइलम में एक दिशा में गति करता है वो, ठीक है, नीचे से जलाता है, ऊपर से निकल जाता है पत्तियों के थ्रू। लेकिन जो फ्लोएम होता है ना, ये कई दिशी होती है, है ना, मल्टी डायरेक्शनल होता है ये। फिर यहां से देखो क्वेश्चन एक पूछा जाता है आपका जो अति लघु के अंदर आता है, और तो एमसीक्यू के अंदर भी पूछा जाता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, है ना, क्या है फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन, बहुत important है। धीरे धीरे हम लोग सभी क्वेश्चन को लेंगे, तो प्लीज <laughs> मेरे प्यारे प्यारे गोरे गोरे मासूम से बच्चे परेशान नहीं होने को, मैं सब पढ़ाऊंगा, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण यहां पे सबसे ज्यादा important है, इसकी रिएक्शन पूछा जाएगा एग्जाम में, पूछा जाएगा, याद रखना। जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है ना, तो पौधा क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर से लेता है। कितने डिब्बा? छह डिब्बा कार्बन डाइऑक्साइड को इसने बाहर से क्या किया, बाहर से, बाहर से लिया। फिर क्या हुआ, बारह डिब्बा इसने पानी लिया। क्या लिया? बारह डिब्बा इसने पानी लिया। अब क्या हुआ, अभी चुपचाप रखा है, रात में लेके रख दिया। सुबह जब सूर्य का प्रकाश आया, क्या आया? सूर्य का प्रकाश। प्रकाश नाम का लड़का मत समझ लेना, है ना, कि प्रकाश सिंघानिया आ गया। सूर-, सुबह सूर्य का प्रकाश आया तो जो पौधे का सैफ है, जिस सैफ को हम लोग बोलते हैं क्लोरोफिल, है ना, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है, important question एमसीक्यू। क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या करता है, भोजन बनना शुरू हो जाता है। भोजन क्या बनता है, C six H twelve O six glucose बनता है, प्लस सिक्स ओ टू बनता है और सिक्स एच टू ओ बनता है, ओ टू ऑक्सीजन बाहर निकल जाता है, ठीक है। ये क्या बना आपका, तो ये बना आपका ग्लूकोज, ऑक्सीजन और वाटर बना। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्या होती है अगर इसमें लिखने के लिए दिया जाए तो बताइए आप लिख लेंगे कि नहीं, बताइए। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हरे पौधों में होती है, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। हरे पौधे कार्बन डाइऑक्साइड और जल की, कार्बन डाइऑक्साइड और जल प्रकाश, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल भोजन बनाना शुरू कर देता है। C six H twelve O six plus six O two plus six H two O बनाता है। ये है फोटोसिंथेसिस की क्रिया। ठीक है, जैसे आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि बताइए पादपों में उस प्रक्रिया का नाम लिखिए जिसमें जलवाष्प के रूप में जल लुप्त होता है, है ना। कौन सी प्रक्रिया जिसमें जलवाष्प के रूप में, है ना, जलवाष्प के रूप में जल क्या होता है, जल लुप्त होता है। देखो जब सुबह सुबह आप लोग घूमने जाते हो ना तो देखे होगे जो हरे पेड़ पौधे रहते हैं ना उन्हें पानी आ जाता है। क्या तुम रात में जब खाना खाए थे तो पानी डाल दिए देखा तुम मग्घा वही पानी आ गया है? नहीं ना, डाले तो नहीं, बताओ, याद कर लो, क्या पता डाल दिए हो भैया। तुम लोग जो है बहुत होशियार हो ना, खाना खाने के बाद फेंकते रहते हो सामान सब, कभी कभी गुस्से में तो खाना भी नहीं खाते, थाली फेंक देते हो, है ना। होता है इस एज में, कोई बात नहीं, relax relax relax, don't worry, सब ठीक है। तो याद कर लो, तुम इतने ही फेंके नहीं फेंके ना, कहाँ से आ गया वो पानी? तो वो पानी आया एक क्रिया के द्वारा, जिस क्रिया को बोलते हैं वा-, वाष्पोत्सर्जन। कौन सी क्रिया बोलते हैं? वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए पादपों में उस क्रिया का नाम लिखिए जिसमें जलवाष्प के रूप में जल विलुप्त होता है, वो होता है वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, क्वेश्चन है एक परजीवी पुष्पी पादप का नाम लिखिए। परजीवी पुष्पी पादप क्या है? परजीवी पुष्पी पादप, तो वो है आपका अमरबेल। क्या है? परजीवी पुष्पी पादप क्या होता है? वो है आपका अमरबेल। ठीक है, चलिए क्वेश्चन है एंजाइम पेप्सिन और लाइपेज किस माध्यम में सक्रिय रूप में सक्रिय रूप से क्रिया करते हैं? देखिए पेप्सिन और लाइपेज किस माध्यम में सक्रिय रूप से क्रिया करते हैं? तो ये करते हैं अम्लीय माध्यम में, है ना। जब मीडियम अम्लीय रहेगा, यानी कि जब मीडियम एसिडिक रहे, एसिडिक रहेगा तभी ये एक्टिवली क्रिया करेंगी। कौन सी? लाइपेज सॉरी जो है पेप्सिन और लाइपेज, है ना, ठीक है। लेकिन एक चीज ये देखेंगे, ये दोनों है तो एंजाइम है ना, पेप्सिन एक एंजाइम है, लाइपेज एक एंजाइम है। ये पाचन किसका करता है, पेप्सिन का कार्य क्या होता है? तो याद रखना पेप्सिन का कार्य होता है प्रोटीन का पाचन करना। किसका? तो वो होता है प्रोटीन का पाचन करना, और लाइपेज का होता है वसा का पाचन करना। एक चीज याद रखना, प्रोटीन का पाचन करके किसमें प्रोटीन को तोड़ देता है? दाल खा लिए ना, दाल में प्रोटीन थी, किसमें प्रोटीन को तोड़ दिया ये पेप्सिन एंजाइम? वो तोड़ दिया आपका अम, प्रोटीन के अणु क्या नाम होता है? अमीनो, हाँ अमीनो अम्ल, समझ गए हैं? किसमें तोड़ दिया? अमीनो अम्ल में तोड़ दिया। और लाइपेज जो वसा का पाचन करके किसमें बदल दिया? वसी अम्ल में या फिर ग्लिसरॉल में बदल दिया। ठीक है, मिटाएं, बताओ मिटाएं ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो एक कोशिकीय जीवों के नाम लिखिए। क्या लिखिए? दो एक कोशिकीय जीवों के नाम जिनके अंदर केवल एक कोशिका होती है। एक कोशिकीय जीवों को यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूनिसेलुलर। अब बताओ, मानव एक कोशिकीय जीव है, यूनिसेलुलर है या फिर मल्टी सेलुलर है? ये क्वेश्चन का जवाब आपको देना है। एक कोशिकीय जीवों के नाम, पहला लिख दो अमीबा, दूसरा लिख दो पैरामीशियम, तीसरा लिख दो युगलिना। ये सभी क्या हैं? तो ये सभी यूनिसेलुलर हैं, ये सभी एक कोशिकीय होते हैं। ठीक है, जैसे आपसे क्वेश्चन अगर एक और पूछ दिया जाए कि बताइए रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन आवश्यक होता है? इस यही चैप्टर क्वेश्चन है, रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन आवश्यक होता है? अगर आपको ऑप्शन मिल जाए, जैसे सोडियम दे दिया और पोटेशियम दे दिया, थ्रोम्बिन, कैल्शियम, है ना, तो याद रखना रक्त का थक्का जमाने के लिए थ्रोम्बिन आवश्यक होता है। ठीक है, इनको बोलते हैं ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर। क्या होते हैं? ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखें।
मनुष्य की आहार नाल कितने मीटर लंबी होती है? मनुष्य की आहार नाल कितने मीटर लंबी? तो आठ से दस मीटर लंबी होती है मनुष्य की आहार नाल। कितनी? आठ से दस मीटर लंबी, ठीक है। आहार नाल से देखो यहां से क्वेश्चन अगर पूछे मानव पाचन तंत्र, तो आप यूट्यूब पर सर्च कर लेना मानव पाचन तंत्र बाई bioaman, मेरा वीडियो मिलेगा, अच्छे से देखना, है ना, सब कुछ समझ में आएगा वहां पे। चलिए दूसरा चैप्टर है आपका जीव जनन कैसे करते हैं, है ना, कैसे करते हैं चैप्टर जब मैं पढ़ाया तो वहां पर मैंने आपको जो है डिटेल से पढ़ाया, सब कुछ बताया, है ना। अब यहाँ पर तो हम सिर्फ क्वेश्चन ही करेंगे ना, यहाँ तो हम नहीं बताने लगे कैसे करते हैं, है ना। सबसे पहला यहाँ पे क्वेश्चन है जनन किसे कहते हैं और जनन के प्रकार। ये क्वेश्चन यार आता ही है, जनन किसे कहते हैं? अपने समान, समझना, अपने समान संतान उत्पन्न करने की क्षमता को जनन कहते हैं। क्या कहते हैं कि अपने समान संतान उत्पन्न करने की क्षमता को जनन कहते हैं। और जनन दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार का। एक होता है अलैंगिक जनन, क्या होता है मेरे बच्चे? अलैंगिक जनन। और दूसरा क्या होता है बताओ? दूसरा होता है लैंगिक जनन, है ना। देखो अलैंगिक जनन में लिंगों की आवश्यकता नहीं होती है। अलैंगिक जनन में नर व मादा, नर व मादा एक में होते हैं, एक में होते हैं। और अलैंगिक जनन से उत्पन्न होने वाली संतान को हम बोलते हैं क्लोन। क्या बोलते हैं? क्लोन। क्लोन क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये अपने जनक के हूबहू होती है। क्योंकि क्या होती है? क्योंकि यह अपने जनक के हूबहू या फिर एकदम समान होती है, एकदम समान होते हैं, इसलिए हम इन्हें क्लोन कहते हैं। जैसे अमीबा है, अमीबा का विभाजन हुआ, ये एक अमीबा बन गया, ये एक अमीबा बन गया, ये देखो सेम बन गए अमीबा, बिल्कुल सेम हूबहू बन गए, है ना। अब जैसे इधर मैं हूं, ये देखो, और इधर है ना, ठीक है ना, फिर इधर एक जो है तुम लोगों के लिए वो आ गया, तुम लोग का छोटा भाई आ गया, है ना, देखो तो ये इनसे देखो अलग है बिल्कुल। ये देखो इस ये साला का मुंह देखो तिरछा तिरछा है, बाल देखो बिल्कुल ऐसे ऐसे बिल्कुल हाथ ये वो, है ना। मनुष्य में देखते हो ना, अपने आप को मैच कराओ, अपने और अपने मम्मी पापा से मैच कराओ, देखो तुम बिल्कुल अलग हो गए, है ना। तो मैं बोलेंगे अबे देख तो नाक तो तेरे पापा जैसी है, वो बोलेंगे अबे तेरी आँख ही तेरे मम्मी जैसी है, वो बोलेगा तू अपने शरीर में मम्मी जैसे गया है लेकिन दिमाग से अपने पापा जैसे गया है, बिल्कुल भोंदू का भोंदू है, है ना। ऐसे बोल देते हैं ना लोग नॉर्मली, है ना। और लैंगिक जनन में क्या होता है, इसमें नर व मादा अलग अलग होते हैं। क्या होता है, तो इसमें नर व मादा अलग अलग होते हैं और इनसे जो उत्पन्न होती संतानें हैं उनको क्लोन नहीं कहते हैं। लैंगिक जनन में क्या होता है, युग्मकों का निर्माण होता है। क्या होता है, तो युग्मकों का निर्माण होता है। नर में क्या बनता है, नर में नर युग्मक बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं शुक्राणु, ठीक है, स्पर्म। और मादा में बनता है मादा युग्मक जिसको बोलते हैं अंडाणु, है ना, इंग्लिश में बोलेंगे ओवम। नर के अंदर होते हैं 46 गुणसूत्र, मादा के अंदर भी 46 गुणसूत्र। लेकिन जब युग्मकों का निर्माण होता है, युग्मक जनन के दौरान इनमें अर्धसूत्री विभाजन होता है और युग्मकों में गुणसूत्रों की संख्या रहती है कितनी, अगुणित। कितनी रहती है, अगुणित, यानी कि यन। तो शुक्राणु में भी यन, अंडाणु में भी यन। जब ये दोनों आपस में मिलते हैं, क्या करते हैं, मिलते हैं, तो उस क्रिया को बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। क्या बोलते हैं उसको, उसको बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, हिंदी में बोलते हैं उसको निषेचन। निषेचन की क्रिया मनुष्यों में कहां पर होती है? देखो निषेचन दो प्रकार का होता है, एक होता है अंतः निषेचन, एक होता है बाह्य निषेचन। तो मनुष्यों में कौन सा निषेचन होता है? बिल्कुल सिंपल है, क्वेश्चन पूछेगा। मनुष्यों में बताना अंतः निषेचन होता है, शरीर के अंदर होने वाले निषेचन को बोलते हैं अंतः निषेचन, और शरीर के बाहर होने वाले निषेचन को बोलते हैं बाह्य निषेचन। तो मनुष्य में होता है अंतः निषेचन। ये जब फर्टिलाइजेशन कहां पर होता है, तो ये होता है मादा के अंडवाहिनी में। कहां पर? अंडवाहिनी में। अंडवाहिनी को बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब। क्या बोलते हैं? फैलोपियन ट्यूब में निषेचन होता है। कहां पर? फैलोपियन ट्यूब में। जब निषेचन की क्रिया होती है, शुक्राणु और अंडाणु मिलता है तो बनता है युग्मनज। क्या बनता है? युग्मनज, जिसको बोलते हैं जाइगोट। और इस जाइगोट में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो वो होते हैं टू एन, यानी कि छियालीस गुणसूत्र। फिर यही गुणसूत्र आगे जा करके एक चचा का निर्माण करता है ना, छोटा बाबू का, है ना, छोटा सा बच्चा कितना प्यारा लगता है बताओ। आप लोग भी जब छोटे थे ना बहुत प्यारे लगते थे, लेकिन मैं आप लोग को बहुत परेशान करता था, बहुत पीटता था सबको, है ना। मेरे को छोटे बच्चों को परेशान करने की आदत है, है ना। अगर वीडियो आप लोग को देखना है ना तो जो चैनल है ना bioaman ब्लॉग, उस चैनल पे जाना, वीडियो देखना। कुछ मैं छोटे बच्चों को परेशान करता हुआ वहाँ पे नजर आया हूँ, है ना। <laughs> <laughs> सच में, सच में यार, मजा नहीं, मजाक नहीं कर रहा मैं। <laughs> बोलोगे। चलो, युग्मनज कैसे बनता है? एक नर युग्मक और एक मादा युग्मक जब आपस में मिलता है तो युग्मनज का निर्माण होता है। अंडोत्सर्ग किसे कहते हैं? वाह, अच्छा क्वेश्चन है। अंडोत्सर्ग जिसको बोलते हैं ओवुलेशन, है ना। देखो मादा जनन भाग, ये है अंडाणु, क्या है? अंडाणु, है ना, ये है अंडाणु। इस अंडाणु से, सॉरी अंडाशय, अरे यार क्या भी बोल देता है तू अमन, लगता है मेरा फ्यूज उड़ गया है ना, फ्यूज सेट कर लेता हूँ, सेट हो गया, अब सही बता। हाँ, ये अंडाशय, इस अंडाशय से जब ये अंडाणु बना और अंडाणु फैलोपियन ट्यूब में पहुंचा तो इसी क्रिया को बोलते हैं अंडोत्सर्ग, है ना। देखो वयस्क में, मादा के वयस्क होने पर 28 दिन में एक अंडा बनता है, जो अंडा, एक अंडा उत्सर्जित होता है और इसी क्रिया को बोलते हैं अर्धसूत्र, सॉरी, हम्म, अंडोत्सर्ग। क्या बोलते हैं? अंडोत्सर्ग। क्वेश्चन है, किसी कोशिका के, किस कोशिका के नहीं, किसी कोशिका के किस प्रकार के विभाजन से युग्मक उत्पन्न होते हैं, है ना, यानी कि युग्मकों में कौन सा विभाजन होता है। क्वेश्चन पूछे, युग्मकों में विभाजन, युग्मकों में कौन सा विभाजन होता है, है ना। इंक डालूं मैं तब तक ये मार्कर यूज करता हूँ। युग्मकों के अंदर गैमीट, है ना, गैमीट क्या है हमारे अंदर, मेल के अंदर, फीमेल के अंदर। तो मेल के अंदर गैमीट है, उसको बोलते हैं स्पर्म, फीमेल के अंदर ओवम। तो इन गैमीट में विभाजन कौन सा हो रहा है, माइटोसिस या फिर मियोसिस, अर्धसूत्री विभाजन या फिर समसूत्री विभाजन। तो वो हो रहा है, याद रखना, अर्धसूत्री विभाजन। क्या हो रहा है भैया? अर्धसूत्री विभाजन। यहां से दो क्वेश्चन, दो टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहला नर जनन तंत्र, क्या है? नर जनन तंत्र, और दूसरा है मादा जनन तंत्र, है ना। इन चैप्टर को हर हाल में पढ़ लो जाकर के, हर हाल में इन टॉपिक को। और ये टॉपिक अगर ढूंढना है ना तो यूट्यूब पर जाकर के सर्च करना नर जनन तंत्र बाई bioaman, मादा जनन तंत्र बाई bioaman, वहां पे मेरा वीडियो आपको मिलेगा, आप जाकर के देखना, अच्छे से देखो, अच्छे से पढ़ो, है ना। मैं तो चाहता हूँ यार कि तुम लोग अच्छे से पढ़ो, है ना। तुम ही नहीं चाहते तो मैं क्या करूँ। चलो देख लिए, जा करके देखो, जिसको ढूंढना होता है ना वो ढूंढ लेता है। कुछ बच्चे मैसेज करते रहते हैं, भैया वीडियो नहीं मिल रहा है इस टॉपिक पे। अरे तेरे घर में मैं देने आऊँ वीडियो, इतना कर दिया हूँ, चैनल पर अपलोड है, प्लेलिस्ट भी बना के रखा हूँ, एक एक वीडियो सेट करके रखा हूँ, वहाँ पे जा करके नहीं देखते हो? हम्म, अंधे हो। आप लोग को नहीं बोल रहा, जो कमेंट किया उसको बोल रहा। आप लोग तो मेरे प्यारे बच्चे हो, आप लोग को मैं बोल के कहाँ जाऊँगा? है, तुम लोग तो मेरे को वो लगा लोगे ना, हाय हाय करने लगोगे, छेंक लोगे मेरे को चारों तरफ से कि भाई अब तुम कहीं नहीं जाओगे भैया, अब रहोगे हमारे पास, है ना, बहुत बकैती करते हो तुम। <laughs> चलो आ जाओ क्वेश्चन में, नहीं बहुत पीटूंगा, ज़्यादा तुम फ्लो में चले गए हो तो तुम्हें लगा है बिल्कुल सब आसान है। मेरे को हल्के मत लेना, छोटे छोटे बच्चों को बहुत मारता हूँ मैं। <laughs> चलो थोड़ा सा वेट करते हैं, एक मिनट, एक मिनट, तब तक आप सभी लोग ध्यान करिए मेरे साथ, है ना। चलिए ध्यान करते हैं, आंखें बंद करके ध्यान करिए, तब तक इंक भी पड़ जाएगी। कंटिन्यू, बस करते हैं। सभी लोग बताओ, जब आप लोग ध्यान में गए थे तो क्या सोच रहे थे? आप लोग बताओ, मैं पहले बता देता हूँ। जब मैं ध्यान कर रहा था मैं ये सोच रहा था कि इनको जो नया वाला चैप्टर शुरू हुआ है इसको बहुत अच्छे से पढ़ाऊँगा इनको मैं, है ना, बहुत अच्छे से, ताकि एक एक टॉपिक इनको समझ में आ जाए। आप सभी लोग बताओ, जब ध्यान कर रहे थे ना ऐसे आंख बंद करके, तो क्या सोच रहे थे, बताओ कमेंट बॉक्स में। चलो पहला क्वेश्चन है, कोशिका में जीन कहाँ पर स्थित होते हैं? कोशिका में जीन, है ना, कोशिका में जीन, जीन से क्वेश्चन बनता है, जीन की खोज किसने किया था? तो जीन की खोज जोहानसन नामक वैज्ञानिक ने किया था। किसने किया था? जोहानसन नामक वैज्ञानिक ने। अब कोशिका में जीन कहां पर? ये कोशिका है, है ना। ये कोशिका के अंदर ये केंद्रक है। क्या है? कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने, केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने किया था, ठीक है। रॉबर्ट हुक की एक पुस्तक, पुस्तक है जिस पुस्तक का नाम है माइक्रोग्राफिया, है ना। इस केंद्रक के अंदर एक केंद्रिका है, बाकी ये क्रोमेटिन धागा है, है ना, क्रोमेटिन धागा। यही होता है क्रोमेटिन धागा। कोशिका विभाजन के दौरान ये गुणसूत्र का निर्माण कर लेता है और गुणसूत्र के अंदर डीएनए होता है और डीएनए का एक छोटा सा भाग ही जीन कहलाता है। क्या कहलाता है? जीन। तो जीन कहां पर स्थित होता है? जीन गुणसूत्र पर स्थित होता है। जीन गुणसूत्र पर स्थित होता है। याद रखना, देखो ऐसे गुणसूत्र बनता है, है ना। अगर इसका डीएनए इसको काटोगे ना तो ऐसा निकलेगा, उसमें ढेर सारे डीएनए रहते हैं। ये क्या है? तो ये है डीएनए। क्या है बोलो मेरे साथ? डीएनए। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो वो होता है डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड। डीएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है? राइबोज शर्करा पाई जाती है। कौन सी शर्करा? राइबोज शर्करा, है ना। डीएनए कैसे, किससे मिलकर के बना होता है? तो डीएनए न्यूक्लियो, याद रखना किससे? न्यूक्लियोटाइड्स से मिलकर बना होता है, मिलकर बना होता है। न्यूक्लियोटाइड के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं? तो न्यूक्लियोटाइड के अंदर तीन चीजें होती हैं। पहली पेंटोज शुगर, दूसरी नाइट्रोजिनस बेस, नाइट्रोजनी क्षारक, और तीसरी फॉस्फेट ग्रुप, है ना। इन तीनों चीजों से ही डीएनए मिलकर के बना होता है। याद रखना, नाइट्रोजिनस बेस दो प्रकार के होते हैं। एक होता है प्यूरीन जिसमें एडेनिन और ग्वानिन पाया जाता है, और दूसरा होता है पिरिमिडीन जिसमें guanine, cytosine, sorry cytosine, thymine और यूरेसिल पाया जाता है। डीएनए के अंदर जो नाइट्रोजिनस बेस में प्यूरीन पाया जाता है वो पाया जाता है थाइमीन और साइटोसिन। डीएनए में यूरेसिल पिरिमिडीन नहीं पाया जाता है, याद रखना क्वेश्चन बनता है। डीएनए में यूरेसिल नहीं पाया जाता। यूरेसिल किसमें पाया जाता है? आरएनए में, है ना। डीएनए में एडेनिन डुअल बॉन्ड के साथ थाइमीन से जा मिलता है। क्या करता है? जो एडेनिन होता है वो डुअल बॉन्ड के साथ थाइमीन से जा करके मिल जाता है, और साइटोसिन ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ, सॉरी एडेनिन थाइमीन से और साइटोसिन ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ ग्वानिन से। ये जो बीच में जगह है ना, इसी जगह में एडेनिन, थाइमीन, ग्वानिन, साइटोसिन जा करके सेट रहते हैं। ये कौन सा बॉन्ड है याद रखना पूछेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड, है ना। अगर इसके हाइड्रोजन बॉन्ड को काट दिया जाए ना, डीएनए ऐसे सीधा हो जाएगा, है ना, ऐसे सीधा बिल्कुल जैसे सीढ़ी होती है ना, सीढ़ी में से पकड़ा चढ़ जाते ऊपर तक, वैसे ही हो जाएगा।
ठीक है, डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोस न्यूक्लिक श्रृंखला। जीन विनिमय किस प्रकार की कोशिका विभाजन में होता है? तो जीन विनिमय का संबंध अर्धसूत्री की अर्धसूत्री विभाजन की प्रक्रिया से है। उस पादप का नाम लिखिए जिसमें मेंडल ने अपना प्रयोग किया था। गजब क्वेश्चन आ गया। अब चलो इसको मिटा दूं। देखो यहां से पहले मिटा दो फिर बताता हूं, है ना। देखो तो यहां से जो important questions बनता है ना वो है मेंडल का नियम, है ना। देखो जैसे क्वेश्चन अति लघुत्तरी मैं पढ़ा रहा हूं बेसिकली, तो आपको भी बताऊंगा। क्वेश्चन है उस पादप का नाम लिखिए जिसमें मेंडल ने प्रयोग किया था। मेंडल के प्रयोग वाला पौधा कौन है? तो वो है मटर। मटर का वैज्ञानिक नाम पाइवम सैटाइवम। क्या है? पाइवम सैटाइवम, याद रखना, ठीक है। डीएनए की संरचना, डीएनए के संरचनात्मक मॉडल किसने प्रस्तुत किया? तो डीएनए का जो मॉडल था संरचनात्मक मॉडल, उसको वाटसन और क्रिक नामक वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया। याद रखना मेंडल, ग्रेगर जॉन मेंडल जो है मटर पर अपना पौध, जो है अपना मटर पर अपना जो है प्रयोग किए थे। मेंडल ने तीन नियम दिए थे, है ना, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला उनका नियम है प्रभाविता का नियम, है ना। दूसरा है पृथक्करण का नियम, पृथक्करण का नियम, और तीसरा है स्वतंत्र, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। तो मेंडल ने कितने नियम दिए अपने? तीन नियम। ये जो ऊपर वाले दोनों नियम हैं ये एक संकर संकरण पर आधारित हैं। किस पर? तो एक संकर संकरण पर आधारित है ऊपर वाला नियम, और जो तीसरा नियम है ये द्विसंकर संकरण पर आधारित है, है ना। एक संकर संकरण मतलब इसमें एक जोड़ी लक्षणों को मेंडल ने लिया और उनके विपरीत लक्षणों के बीच आपस में क्रॉस करवाया। लेकिन स्वतंत्र अपव्यूहन के नियम में मेंडल ने दो जोड़ी लक्षण लिया, फिर उनके विपरीत लक्षणों के बीच क्रॉस करवाया, ठीक है। चलिए, आरएनए में पाए जाने वाले चार नाइट्रोजनी क्षारक के नाम बताइए, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आरएनए, ठीक है। चलिए, समयुग्मजी और विषमयुग्मजी क्या होते हैं? देखो समयुग्मजी और विषमयुग्मजी, बस ये लास्ट ही टॉपिक है। हाँ, यहां से क्वेश्चन और पूछा जाता है जो है रेट्रोवायरस को लेकर के, किससे? रेट्रोवायरस, जो एचआईवी होता है, AIDS, HIV human immunodeficiency virus, AIDS acquire immunodeficiency syndrome. पूछता है रेट्रोवायरस के बारे में बताइए। तो रेट्रोवायरस जो होते हैं इनका जो आनुवंशिक पदार्थ होता है वो आरएनए होता है, इसलिए इनको रेट्रोवायरस के नाम से, इसलिए इन वायरस को रेट्रोवायरस कहते हैं, जैसे एड्स का विषाणु है ना। ये है वायरस, लेकिन इनका, इनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो होता है आरएनए। पहले आरएनए होता है, फिर वो जाता है कोशिका में, जब घुसता है ना तो वो डीएनए में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। हाँ, तो कहाँ क्वेश्चन है समयुग्मजी, जीन के दोनों एलील जब समान हो, क्या हो, तो जीन के दोनों एलील जब समान हो तो बोलते हैं उसको समयुग्मजी। समान कैसे? जैसे देखो कैपिटल टी से होता है लंबा और कैपिटल टी कैपिटल टी, देखो जीन हमेशा जोड़े में होता है, है ना। इनके जो दोनों एलील, पहला एलील दूसरा एलील दोनों समान है, है ना, दोनों समान है। जैसे स्मॉल टी स्मॉल टी है ना, capital R capital R, small Y small Y, इन जीन के क्या है, दोनों एलील समान हैं, इसलिए इसको समयुग्मजी बोलते हैं। बताइए ये शुद्ध हैं या फिर संकर हैं? बताइए। तो बोलो कि भैया ये शुद्ध हैं। अब इसका उल्टा कर दो, जीन के दोनों एलील जब असमान हो, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी है ना, फिर capital R small R, capital Y small Y, ये हो गया आपका विषम युग्मजी, ठीक है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग जाइए चैनल पर मेंडल के नियम का वीडियो जाकर के देख लीजिए, बहुत important questions है मेंडल का नियम, बहुत अच्छे तरीके से मैं आप सभी लोगों को पढ़ाया हूं। आई बटन पर आपको लिंक भी मिला होगा, जाकर के देखिए। PLAYLIST जरूर चेक करिएगा, मॉडल पेपर जरूर देखिएगा। आज के लिए यहीं तक, अच्छे से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Wish you all the best, thank you.